जय शिव शंकर मित्रों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब मजे में होंगे। त्योहार का समय चल रहा है, उसका आनंद आनंद लीजिए और ये दीपावली आपके जीवन में खुशियों की बहार लाए, ये मेरी शुभकामना है। मित्रों, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आया हुआ हूँ। जी हाँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। हालांकि ये बुध राशि परिवर्तन की वीडियो है, आपको लगेगा कॉमन है, लेकिन इस बार कुछ भी कॉमन नहीं है। पहली बात यह है कि जो बुध हर पंद्रह दिनों में अपना राशि परिवर्तन कर लेते हैं, वो बुध इस बार पूरे अड़सठ दिनों के लिए एक राशि में रहेंगे। दूसरी बात, इस बार बुध अपनी शत्रु राशि में जा रहे हैं, शत्रु के घर में जा रहे हैं। तीसरी बात, इस बार बुध पर शनि राहु की दृष्टि पड़ रही है। हालांकि गुरु की भी दृष्टि पड़ रही है, लेकिन शनि राहु की भी दृष्टि पड़ रही है। तो, तो मित्रों, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को आपको देखना होगा और उसी हिसाब से अपनी प्लानिंग करनी होगी। वीडियो आपके लिए कैसा है, अच्छा है कि बुरा है, ये आप पूरी तरह देखेंगे तभी समझ में आएगा। ठीक है मित्रों, तो चलिए वीडियो की करते हैं शुरुआत। उससे पहले दो आवश्यक सूचना कि ये जो वीडियो है आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। दूसरी सूचना ये कि अगर आप मेरे माध्यम से अपनी समस्या का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, फीस आपको देनी पड़ेगी। और हाँ मित्रों, डायरेक्ट कॉल ना करें, व्हाट्सएप पर मैसेज करें। तो मित्रों, आते हैं मुद्दे पर। देखिए ऐसा क्या है कि बुध जो है, बुध बुद्धि और वाणी के कारक होते हैं। जिसकी भी कुंडली में बुध की स्थिति अच्छी होती है वो एक अच्छा वाचक होता है और वो अपनी बुद्धि के द्वारा बड़े से बड़े काम निकलवा लेता है और अच्छा खासा धन कमा लेता है। बहुत ही चतुर और प्रवीण होता है। बुध से प्रभावित लोग जो अच्छे रूप, जिनके कुंडली में बुध अच्छा है, ऐसे लोग अच्छे मैथमेटिशियन होते हैं। उनका मैथमेटिक्स अच्छा होता है, उनके दांत काफ़ी मतलब कि चमकीले होते हैं, मतलब सफ़ेद होते हैं और बहन बुआ से रिश्ते अच्छे होते हैं। इसके विपरीत जिन लोगों की कुंडली में बुध खराब है, उन्हें न, उन्हें नर्वस सिस्टम संबंधित प्रॉब्लम आती है, दांत में कोई न कोई रोग लगा रहता है और ऐसे लोगों को बहन बुआ का सुख प्राप्त नहीं होता है। ठीक है, और ऐसे लोग बुद्धि से कमज़ोर होते हैं, समस्या के समय उचित निर्णय नहीं ले पाते हैं और ऐसे लोगों की वाणी काफ़ी कर्कश होती है, मतलब कि वाणी में मधुरता नहीं होती है। ठीक है, तो मित्रों अब आते हैं वास्तविक मुद्दे पर। देखिए अब क्या हो रहा है इस बार कि इस बार जो है कि बुध महाराज, अब चूंकि ये वीडियो मुझे पहले डालनी चाहिए थी, लेकिन त्योहार के कारण मित्रों मैं थोड़ा लेट हो गया, इसके लिए क्षमा चाहता हूँ। इस बार युवराज ग्रह बुध 29 अक्टूबर 2024 को, ठीक है, 29 अक्टूबर 2024 को अपनी वर्तमान राशि तुला राशि को छोड़ करके अपने नैसर्गिक शत्रु मंगल की राशि वृश्चिक राशि में प्रवेश कर चुके हैं, जहां पर कि वे 26 नवंबर 2024 तक बने रहेंगे। और बुध पर शनि, राहु और गुरु, इन तीनों की दृष्टि जो है कि पड़ती रहेगी। तो मित्रों, गुरु की दृष्टि तो अमृतमयी होती है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन शनि और राहु की दृष्टि ये जो है कि थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। तो कैसा होगा ये गोचर आपके लिए, अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ये गोचर आपके लिए फाइनली कैसा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए मित्रों, आपकी राशि से ग्यारहवें भाव में बुध का प्रवेश होने जा रहा है। सो ये गोचर आपके लिए बहुत ही अद्भुत है, बहुत ही लाभदायक है और बहुत ही आ, मतलब आ, खजाने खोलने वाला ये मतलब कि गोचर है। हाँ, जो माइनस पॉइंट है इस फलादेश का सबसे पहले बता देता हूँ। शनि और राहु के प्रभाव के कारण, ठीक है, आपको स्वास्थ्य में समस्याएं लगी रहेंगी। कभी मतलब पाचन से संबंधित, तो कभी एंजाइटी से संबंधित, थोड़ा मतलब स्वास्थ्य को का आपको ध्यान रखना है, बस इतना ही है। बाकी ये गोचर आपके लिए खुशखबरियां ही खुशखबरियां लेकर के आ रहा है। यह गोचर आपके लिए हर तरफ से अच्छा है। लंबे समय से फंसा हुआ जो पैसा है आपका, वो फंसा हुआ पैसा आपको मिलेगा। और दूसरी बात कि लंबे समय से आपके मन में कोई इच्छा दबी हुई थी, वो इच्छा पूरी नहीं हो पा रही थी, वो इच्छा भी आपकी इसी गोचर में पूरी होगी मित्रों, ठीक है। इस आ, थोड़ा जैसा कि मैंने बताया कि स्वास्थ्य का तो ख्याल रखना पड़ेगा, तो ये आपको ध्यान में आपको रखना है। और दूसरी बात, आपका सामाजिक दायरा बढ़ेगा। बुध के इस गोचर में आपका सामाजिक दायरा बढ़ेगा। और दूसरी बात क्या है कि मित्रों की संख्या बढ़ेगी, मित्रों की संख्या बढ़ेगी, अच्छे अच्छे लोगों से परिचय होंगे, संबंध बनेंगे, मित्रों की संख्या बढ़ेगी। और आपके जो प्रियजन हैं, रिश्तेदार हैं, वे भी आपसे आपकी तरफ आकर्षित होंगे और वे भी आपसे संबंध जोड़ना चाहेंगे। अगर बुध की स्थिति आपकी कुंडली में अच्छी है तो मैं जैसा बता रहा हूं वैसा हूबहू आपके साथ होने वाला है, ठीक है। संतान के तरफ से भी आपको कोई खुशखबरी मिल सकती है, या तो संतान प्राप्ति की खुशखबरी मिल सकती है, या तो संतान ने कोई बहुत अच्छे अंक प्राप्त किए हो, एग्जाम बहुत अच्छे टॉप लेवल से मतलब कि निकाला हो, ऐसी कोई कोई ना कोई खुशखबरी आपको जो है कि संतान से संबंधित प्राप्त हो सकती है। आपकी वाणी काफी आकर्षक होगी मित्रों। मैंने कहा था ना बुध वाणी के कारक है और जब भी बुध अच्छा रिजल्ट देते हैं तो आपकी वाणी को आकर्षक बना देते हैं। तो आप अपनी वाणी के द्वारा जो है कि काफी लाभ प्राप्त करेंगे, आपकी वाणी काफी आकर्षक हो जाएगी। प्रेम संबंधों के मामले में ये गोचर बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया है, बहुत अच्छा है, बहुत शानदार है। प्रेम संबंधों के लिए कोई दिक्कत नहीं है। और आमदनी में वृद्धि होगी, आमदनी में वृद्धि के आ, के माध्यम बनेंगे। और जो है कि अगर अगर आप कुछ काम नहीं करते, आपको आमदनी आपके पास नहीं आती, इनकम नहीं आती, तो इनकम के माध्यम बनेंगे। बस मैंने जो कल दीपावली वाला उपाय डाला था ना, जो लोग बेरोजगार हैं, जिनके पास रोजगार नहीं है, वो उस उपाय को ठीक कल मैंने मतलब कि डाला था दीपावली के उपाय का, उस मंत्र को का जो एक प्रयोग करें, उनको जरूर रोज रोजगार मिलेगा। ठीक है, ये अनुभव की बात है। ठीक है, और हाँ, शेयर मार्केट से भी आपको भारी लाभ होने की संभावना है मित्रों। तो ये गोचर आपके लिए सोने पर सुहागा है, इसका आप आनंद लीजिए। और जो है कि चूंकि इस यह गोचर आपके लिए अच्छा है तो आपको उपाय बताने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्या का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। फीस आपको देनी पड़ेगी और हाँ, डायरेक्ट कॉल मत कीजिएगा, व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिएगा। तो मित्रों, जय शिव शंकर।